नमस्का इन खबर में आपका स्वागत है कहते हैं कि राजनीत संभावनाओं का खेल है और बहुत ही बेरहम होती है न इसमें कोई सगा होता है न पराया होता है वक्त और परिस्थिती के मुताबिक अपना पराया हो जाता है और पराया सगा बन जाता है लोग जन सकती पार्टी में राम बिलास पासवान के नव रहने के बाद जो कुछ भी चल रहा है उसमें साफ दिख रहा है कि अब चिराग पासवान बीजेपी को अच्छे नहीं लगते हैं उनकी एंट्री एंडिये में लगभग बंद हो चुकी है कल जिस तरीके से उनके चाचा पसपत पारस और चचेरे भाई प्रिंस राज केंद्री गरी मंत्री अमित साहस से मिले तस्बीरों में आप देखेंगे उससे साफ संकेत दिया जा रहा है उनको कम से कम तीन घटना करम ऐसे हुए है जिससे चिराग पासवान को समझ जाना चाहिए कि अब वो राम यानि प्रधान मंतिर नरेन मोदी के लिए चिराग पासवान रुपी हनुमान की जरूरत नहीं है यही तो राजनीती है चाहनितीस्त कुमार का दबाव हो या अबिहार में सियासी फायदे की बात लेकिन चिराग पासवान लग रहा है कि अब बीजेपी को नहीं चाहिए पाली गटना जैसे ही पस्पत पारस ने लोजपा में तूट कराई पांच सांसदो को ले करके अलग हुए ततकाल ओम बिरला ने जो लोकसभा के स्पीकर हैं उन्होंने लोजपा संसदी दल के नेता के रुप में मानिता दे करके दे दिया था इसको ले करके चिराग पासवान उनके पास पहुँचे थे और विरोध दर्ज कराया था कि कम से कम एक बार मुझसे बात तो कर लिये होते लेकिन उनकी नहीं सुनी गई इसके बाद वो हाई कोट गए लेकिन वहां भी रहत नहीं मिली चिराग पासवान का तर्क था कि वो 570 को पार्टी से निकाल चुके हैं लिहाज अब पसपच पारस को ऐसे मानिता नहीं दी जाने चाहिए थी इसके बाद उन्होंने प्रधान मंत्री नरेंद मोदी को भी चिठी लिखा कि उनको मंत्री बनाना है मंत्री बनाईए लेकिन निर्दली ये के रूप में प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने उनकी चिठी का संग्यान नहीं लिया उसी रूप में उनको सपत दिलाई गई कैब्रेट मंत्री के रूप में सपत दिलाई गई फिर तीसरी घटना मंत्री बनने के बाद फोन पे जो बातचित होती है वो तो हो ही रही होगी ये पस्पच पारस अपने दुसरे भतिजे प्रिंस राज को ले करके मिलने पहुचे के द्री ग्री मंत्री अमिज सास से आदे गंडे तक ग्री मंत्री के घर पे दिल्ली इस्थित जो उनका निवास से मुलकात चली है और उसमें जो भी खिच्डी पकी हो लेकिन ये तस्बीर बता रही है कि तीसरी घटना कोई मामूली नहीं है इससे साफ संकेत दिया जा रहा है संदेश दिया जा रहा है चिराग पासवान को कि अब दरवाजे हैं उनके लिए बंद क्योंकि हम तो असली लोजपा इन ही को मानते हैं अब चिराग पासवान के सामने सबसे बड़ा सवाल ये है कि वो अब क्या करेंगे एक तरफ उन्होंने अपने पिता की जनती थी पांच जुलाई से जो उन्होंने आसिरवाद यात्रा निकाली उसको तो करी रहे हैं और उसमें अपने को मजबूत करने की कोशिस कर रहे हैं क्या उधर जाने से उनको फायदा है क्योंकि उसमें उन्होंने टाइम बारो कर लिया था तो दो बाते हैं एक तो NDA से चिराग पासवान की दूरी और दूसरी क्या अब उनके पास बिकल्प क्या बजता है नितीश कुमार पे जो वार कर रहे हैं और BJP से दूर हो रहे हैं क्य या वो अकेले इन दोनों का सामना कर पाएंगे या उन्हें भी सहारे की जरूरत है महागटबंधन की तरफ खिसक जाना चाहिए ये उनके सामने यक्ष प्रश्न है बड़ा सवाल है होता क्या है कि राम बिलास पासवान जब तक थे तब तक परिस्थितिया एकदम अलग थ बस उनके साथ एक ही अच्छी बात है कि राम बिलास पासवान की दो पत्निया राज कुमारी देवी और इना पासवान और दोनों के जो बच्चे हैं जो परिवार है वो इस समय एक जुटता के साथ उनके साथ खड़ा है और बिहार में जो भी यात्रा निकाल रहे हैं वहा परिवार में सीटे दिलाने या समिकरण बिगारने की स्थिति में आ जाएंगे यही बीजेपी उनको गले लगा लेगी और पसपत पारस को छोड़ देगी लेकिन वो तो बात की बात है कि आगे क्या होगा फिलहाल चिराग पासवान के पास बिकल जादे नहीं है तो वहां झाल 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 झाल